आज का शो आपके नाम, आज का शो आपकी सिहत के नाम और आपके अच्छे मुस्तक्बिल के नाम डॉक्टर ईसा, आज जौ से क्या कुछ करने जा रहे हैं? वेट आप अपना बढ़ा कैसे सकते हैं? ये भी जौ से कैसे करेंगे? बिलेट पेशर अगर आपका हाई रहता है, कोलस्ट्रोल है, उसको कैसे हिकम करेंगे? जौ का कुटा हुआ आटा, तीसरी चीज जो हम इसमें डालने हैं वह है किश्मिष, मुनक्का भी मिलता है, किश्मिष का सबसे बड़ा साइज, वह आप डाल सकते हैं, ज्यादा अच्छा होता है, इसको कहते है, रेसेपी हो गई? मुकमल, वाँ, इसके अंदर थोड़े से पिस्टे, थोड़ी खजूरें, थोड़ा इंजीरें, इसके साथ में आपको दो चीज़ें हो राट करूगा, जिससे आपकी बोन्स का बड़ा एक इस्यू जो होता है, वो कम्प्लीट होगा, इल्कुल एक छोटा सा टुकुड़ा दिल की धड़कन इनसान के जिन्दा होने का सबूत है, ये रुक जाए तो हमारी सारी सरगर्मियां हमेशा के लिए खतम हो जाती है, खुद को तंदरुस्तो तवाना रखने के लिए दिल को तंदरुस्त रखना भी इंतहाई जरूरी होता है, दुनिया में सबसे ज़दा अ अम्राज कल्ब का हमला अक्सर उस वक्त होता है जब इनसान हर लिहाज से अपने अरूच के दौर से गुजर रहा होता है, यानी 40-50 साल की उमर के दौरान किसी हिस्से में, इस दौरान सौ में से 50 फीसद अफराद हस्पता लिये जाने से कबल ही खाली के हकीकी से जा मिलते ह दिल जिसम का सबसे नाजुक हिस्सा है और इस पर ही जिन्दगी का पूरा निजाम मुनस्सर है दिल के दोरे से बचाओ के लिए दिल की सिहत का ख्याल रखना इंतिहाई जरूरी है असलाम आलेकूम और गुड़ मॉर्निंग आज का शो आपके और हमारे दिल के नाम ये वो दिल नहीं है जनाम जिसकी हम आज़कल खबरे सुन रहे हैं और इमाद वसीम पे तो खेर बहुत ही जारा खबरे हम सुन रहे हैं लेकिन ये वो दिल है जिसके हमारे जिन्दगी में हर चीज में हर बात में अमल दखल जरूर है। जीने में तो दिल का सबसे बड़ा अमल दखल है क्योंकि ये नहीं धड़केगा। तो सांस रुक जाएगी, सांस रुक जाएगी तो हमारी बॉडी का निजाम यहीं खतम हो जाएगा। जब हम किसी से महबत का इ regrets है तो हम यही कहते हैं कि दिल से महबत करते हैं या कहते है जी उसकी बात पर ऐसा था कि मैंने जैसे क्रीफ शायरी कर रहा तो शायरी कहता है के मेरे तो दिल मेरे पास है य। नहीं मेरे महभूब के पास है ये बएसिकली वह बात कर रहा था हूँ कि मुझे उससे получается एतनी है तो बात आ गई दिल की कि हम उसको महबत में भी गसीड लेते हैं, हम उसे नफरतों में भी गसीड लेते हैं, हम उसको हर चीज में गसीड लेते हैं, अरे भाई, कोई दिल से पूछता है कि तुम खैरियत से हो, तुम ठीक हो, तुम्हारा ठीक तरीके से ख्याल रखा जा रहा है या नहीं रखा जा रहा है तुम्हें वो घिजा हम दे रहे हैं तुम्हारे खाने पिने की वो चीज़ें वो हैं जो तुम्हें चाहिए या फिर तुम अगले की जो दिल की लो के तरह भी मेरा तो दिल ये कर रहा है कि मेरे चॉकलेट खानी है मेरा तो दिल कर रहा है जी मेरे पाई खाने है और आपका दिल नहीं कर रहा हुता वो दिल करता मुझे बख्ष दो, खुदा के लिए मुझे जीने तो मुझे धड़कना है, यह बहुत फैट आगया मेरे आसपास तो उस दिल की आज मैंने बात करनी है कि जो आपके और हमारे लिए बहुत जरूरी है इस दिल को हमने खुश वैसे कैसे रखना है और इस दिल को हमने सिहत में कैसे रखना है ताकि मारे जिन्दे की जो डोर है वो ऐसे ही चलते रहे और फिर वो ही बाली बात है कि जिन्दे की डोर जिए पच्छी चलती है तो कहते हैं कि भई यह जिन्दा दिल लोग हैं आज का शो क्योंकि आज दुनिया भर में दिल के हवाले से, दिल की बिमारियों के हवाले से, आगाही के हवाले से आलमी दिन मनाया जा रहा है तो हमारे साथ जो डॉक्टर्स हैं, वो भी दिल के डॉक्र्स है, यहने कार्डियोलोजिस्ट है तो सबसे पहले तुछी जोड़ा ताली में वेल्कम करेंगे डॉक्टर स्वेल अब्रार साथ को उनके साथ हमारे पास यहाँ पर तश्रीफ फर्मा है डॉक्टर इर्फान इलाही नाना कार्डियोलोगी से यह बगी नाम सर्ये चांदना है चांदना इनका नाम है और साथ में हमारी बहुत ही प्यारी अब्दलिस्ट है डॉक्टर मेराईल हमारे साथ है जोड़ा ताली हदी अच्छा आज के शो में से दिल की बाते नहीं होंगी बलके हम आपको बहुत सारी इसे अक्टिविटीज आपको करके बताएंगे है हमारे साथ टबबा इंस्ट्यूट से यहां पर उनकी पूरी टीम आई है जो यहांपर different test करेगी और साथ ने बताएगी क्या कि खुदा ना खासला खुदा ना खासला जब घर में किसी को heart check होता है heartisée काता है तो हमें समझ बनी आती तो यह पूरे आज के शो में आपको दिल का मर्स है तो हमें कॉल किजे हमारे साथ जनाब यहां पर पैनलिस्ट है पाकिसान की बिफ्तरीन तो मैं डॉक्टर व्रासब आपके पास आउंगी अच्छा इस बार जो हमारी जो दिल की बिमारीं से अगाही का दिन बनाए जा रहा ह उसके अपनी थीम्स होती है लेकिन वही बात के होता यही है और हर थीम्स में मकसद यही है कि दिल को तबाना और तंदरुस्त रखना है तो जब दिल की तंदरुस्ती की बात कर रहे होते हैं कि दिल सही होना चाहिए दिल सही से काम करना होना चाहिए तो उसे क्या मुराद ह एक हैं, दूआ है इम्पोर्टेंस टो आपने बहुत बताई है, एका चीजे पहले मैं आएड करने की होगजा है यगर आप फोरान में देखें जिस और लिकरनों में सबसे ज्यादा थफिरह है, वो कल्ब है, तो सारी बातें दील से हैं, सारे बातें, सारी जिंदेगी दिल से सेहट थालते हैं, हम अपनी दिल कहते हैं, बड़ हम अपनी खोहिशात के चीज़ें कर रहे होते हैं और दिल यगीन नसे नाराज हो ज Saxmit मतलब दिल में बहुत सारे component होते हैं दिल के जो सबसे important होता है वो दिल as a pump काम कर रहा होता है और उसके पठे होते हैं जो तवाना होने चाहिए तन्रोस होने चाहिए जिसमें वो पंप करें बलॉड आपकी पूरी बॉड़ी को पहुंचता रहे उन पठों के लिए ज़रूरत होती है गजा की और वो करढ़ों को जेहा हो गए बलॉड बजल पहुंचेगा जब नहीं पहुंचेगा अगर ऐसा होता है तो आपकी दीज़ को अखने में और अपको चलड़ होता है पनीहें कशना करें आप लिकेन अगर अगर फेसी के अड़ाध है नंचीपन ने बब टहुंगल होता है तो दि 95% बाहर से अगर कोई और भी चीज आके उसमें अगर फस जाती है लेकिन उस क्लॉट के अलावा भी लेकिन यह कि ऐसा बहुत ही रेयर होता है सब से कॉमन चीज यह कोन की नाली में कोलस्ट्रॉल जमना शुरू होता है वो नहरूंग होती है उसके बाद वो कलस्ट्रॉल का ज की वह बंद होती है कि ब्लट सप्ला इना जाने की वजह से दिल पठोल से बनाय कि दुभार हो सकते दुभारा नहीं कर दृती होते जितने आज उतने नहीं होते हैं उतना इकाग्र वाहता इकला जाता चर्स कि अमिehाज़् मिन काम करते हैं वो वापस नहीं आते हैं। एफिशन्सी आरी होती डॉक्टर चानना या फिर वो अल्ला की तरफ से कोई ऐसी चीज आ जाती है। एफिशन्सी के जो शुरू के तीन महिने होते हैं उसमें तो उन चीजों की वज़ा से इस तरह के पैदाईशी नकाईस हो सकते है। एफिशन्सी आरी होती है। एफिशन्सी आरी है आरी है, मुनीर भाई यह तो आप आज वरह न जखते हैं आज अफ्रूशन्स कर दिया शो के जी दूसरी बात चले नेक्स कॉल, इसलाम लेकूं वालेकूं इसलाम, कैसी है, Madhya? जी मैं अभी कुछी कौन बात करी हैं? Madhya में में मुझी जजार बात करी हैं, तिंडी से जी, जी मुझे तक्रीब ऐसी डॉक्तर साइबान से एक स्वाल करना था जी, जी जी, तक यजी तक दिशने से ने तक में उन्ते कि जॉक्तर सालों बिज़ पिंटेशन तो, चैजार या ज़ूर्ण में पूचेंगी का घर या जी जा। ठीक है, ठीक है, आप शो देखते रहें, मैं अजिए ज़रान पूचंगी और कॉलरे था अलेकुम जी अलेकुम वालेकुम असलाम कौन बात कर रही हैं जी फरा क्या पुछना चाहेंगी जी अलेक। आपको डॉक्टर ने बताया आपको दिल की तकलीफ है। ब्लड प्रिशन का लो रहता है। ब्लड प्रिशन का लो रहता है। ब्लड प्रिशन का लोग रात दीन ब्लड प्रिशन का लोग ब्लड प्रिशन के फिर आगया। अगर ये वाले symptoms नहीं है तो blood pressure के numbers पे नहीं जाएं overall देखें तो lower blood pressure is better जतना आपका कम है दिल को ज़्यादा उसको इतनी कम काम करना पड़ा है उसके उपर इतना कम pressure है पंप करने के लिए तो वो तो अच्छा है lower blood pressure अच्छा lower blood pressure में भी दिल की बात आजी थे है मेरा दिल डूब रहे है वो डूब रहा है मेरा दिल डूब रहे है और कुछ भी नहीं होता हमने खाना नहीं खाया होता है चकरा रहा है यह इन्होंने अच्छा बहुत अच्छा सवाल पूछा और यह बहुत हमारे community में misconception है जैसे डॉक्र सुहल ने कहा कि low blood pressure कोई बजाते खुद बिमारी नहीं है लेकिन कुछ बिमारियों में ऐसा हो सकता है जैसे अल्ला ताला ने हम सब को मुक्तलिब बनाया है इसी तरह से हर इनसान का blood pressure भी फरक हो सकता है उसकी नॉर्मल रेंज है तो अगर किसी खातून का blood pressure उपर वाला 90 रहता है और यह बहुत सालों से ऐसे ही है तो यह उनके लिए बिलकुल नॉर्मल है यहां जितने लोग बैठे हैं उनका अगर हम blood pressure चेक करेंगे तो हो सकता है कि बहुत सारी खातीन का 90 और 100 blood pressure आए तो यह उनके लिए normal blood pressure जो Allah ताला ने उनके जिसम के हिसाब से उनके लिए बनाया है और यह एक्चुली बहतर है कि ऐसे लोगों में खातीन में वैसे blood pressure कि इतना बहतर होता है जो हम range लेते हैं बूजवली उपर वाला blood pressure systolic 90 तक होता है 90 और निशे वाला और 90 से उपर इसकी range जो होती है नॉर्मल वो 120 तक हम नॉर्मल लेते हैं अच्छा में 40 से हम एक बुलाकर देख लेगे लिए कि खावतीन अपना बिलकुल खयाल नहीं रखती when it comes to the hill अच्छा, मैं चाहँगी , आप आजाई आप आजाई आजाई आप , आजाई आजाए , आजाई आजाई आप , फिर इनको दिएजी टिर अच्छा एद esse céu , ज्चाहँ है , इनको बीठ पर्सस्य चिसर फिर पहली। यह क्या है जी जनाब, असलाम लेकुम. यह बोडी पैट अनलाइजर है, इसे हम बोडी के फैट्स को कैलकुलेट कर लेते हैं, कि इसमें हमारी कितने फैट्स हैं, कितना मसल है, कितना फैट है, यह से पता चल देता है, आपका टोटल वेट कितना है, वही आपको बता देती है, और बेमाई वगर भी बता देता है, नॉर्मल बॉडी में फैट कितना होना जाहिए, दो तरीके के फैट्स होते हैं, एक विजरल होता है, जो हमारे दो तरीके के तेते हैं कि हमारे body fats कितना है और हमारे प्लाइ और हम यह स्ट इप से चेक करेंगे, अच्छा ठीक है, ठीक है जिसको यह ज़रा मेरी बढ़ा शुगर चेक कर लें कितनी दमेर जो चेक हो जाती है, वान मिनट में हो जाती है, फिर में भी टाइम ले लेती हूं ने टीग है और ऑर साथ में जनाब जिसे हम इनका पॉल्स ब्लेट प्रेशर जो यहां पे हमने बिठाई हैं और देखेंगे के मायर पर नहां जो आम जो खवातीन हैं उनका नॉर्मल लाइफ में नॉर्मल रूटीन में ब्लेट प्रेशर कैसा होता है क्योंकि हम ये खुद तो कभी सोचने की कोशिश नहीं करते हैं अगर ज्यादा कुछ ऐसी चीज़े खाली है जिससे गैस होती है वो सीने तक पहुंच की वो दर्द करी तो है मुझे दिल का दौरा पढ़ गया हर वो हो हमने हमें हलका सर ड्रॉमा चाहिए होता है लेकर करते हैं ड्रॉमेस निगल कि हम अपनी सारी चीज़ों ने खल नीए रखरें वो ऐसी कौन सी चीज़ नहीं है जणाब उनसब पर आज बात करेंगी कियो कि आज दिल का दिल को सहतियाप कैसे रखना है दिल को तंदरुस केसे रखना है इस अवाले से बात करेंगे औ और उमे आजब से क्या बनाना बताएंगी यहां पर? दिल को सेहतमन जिसे डॉक्टर सो मौज़ों हैं वो बिमारों का इलाज बताएंगे लेकिन हम वो बताएंगे जो आपका दिल बेमार ही नहीं होगा। आई है क्या बाते से बाते से एक शोटी सी ब्रेक की बाद हम वापस आरे जनाब कहीं में चाहिएगा। हार्ट डे बनाए जा रहा है और दिल को सेहतमन रखने के लिए क्या कुछ करना चाहिए आज के शो में हम ये बात कर रहे हैं ब्रेक के बाद हमें जोईन के है डॉक्टर फरजाना आमिर हाश्मी ने जो के जिपटी जीम कार्डियोलोजी अपार्टमेंस के का तालुक है और चबा हार इंस्टिटिटिशन के तालुक है जोईन के जिए पहले में जिन जीन चीजों की बात कर रहते पीछे कि जो जो चीजे हमारे पास पीछे मौजूद है तो उनके हम आपको उच्छे तरीके संडिस्टानिंग नहीं दे सके इसले डॉक्टर फरजाना से में दुबा डॉक्टर फरजाना मैं चाहती हूँ आप ज़रा दुबारे साथ मारे साथ पीछे आज़ें जो आपने इसकी बात किया में उठाई लेती हूं इसकी बात हाँ ठेक है Madiha basically ये लाने का मफसद ये था कि लोगों को ये बताया जासे कि कि बजाहर जो हमारे हमारे healthy individual नजर आते हैं हमका वतीन है राइटिंग करते हैं हमें बसोता है कि अगर हमारा वेट नॉमल है हम लिखने में दुबले नजर आया तो वी are healthy हमें कोई problem नहीं है तो ये important नहीं है कि आप देखने में दुबले नजर आते हैं आपका वजन कम है Important ही है कि आपकी body में जो composition है मुसल्स होते हैं फैट होती है ठीक है और दूसरे मिनल्स होते हैं तो composition क्या है वो muscle mass ज्यादा होना चाहिए long term health benefits के लिए तो ये जो machine है आपकी ये बताती है कि आपकी body की composition क्या है आपकी body में muscle mass कितने percent है fat कितने percent है ठीक है आपकी body में जो bone density है वो कैसी है calcium उसमे calcium levels वगरा ये सारे अच्छा हमारी तो उम्मे जो है उम्मे माशाला माशाल से क्योंकि अब तो नानी भी बन चुकी है उम्मे को मैं आश्विर के बाद प्रॉपर जो अच्छी तरीकी से मुबारिवाद होगी अच्छी तो उम्मे हमारी बड़ी फिट है वाख़ोगी डॉक्टर भी है तो मेरे खाल से यह ऐसे लोग के लिए अगर उम्मे का उम्मे आपका चेक करें बिल्कुल और अच्छी साथ में मैं चाहूंगी प्लीज आप आज़ी ताकि हम इसका टेस्कर सकें और साथ ने एक जलीज हमारे पासर जी जलीज भी बड़े फिट है बजाहर अपने हर वक्ट डॉले शॉले बना के गुंद है तो उनका भी देखा जाए कि वह इसके लिए क्या की चीज़े हमें पूछनी बटनी इसके लिए हाइड दरकार है क्या है हाइड वेट एज एज गुछ बाईयोडा है गुछ बाईयोड जो इसमें आपको एंटर कर ना है ठीक पर उसके हसाफ का अखॉर इसके आपका टिपयात इसके लिए थमावरे जी तेमाम चीज़े ने हैं तर पर उस साब से गालकुलेट करके अंपो बताता है या बताता है कि आपकी सेंटरु फै क्या होता है? Central body part में जो आपकी वेस्ट के राउंड होती है, that is basically one of the risk factor. सही, ठीक है. और peripheral fat होती ही, जो आपकी body की, peripheral radius में, हाथ और पेरों में, जो fat होती है. तो central fat basically आपकी diseases के लिए risk है. सही, ठीक है. अच्छा, यह मुझे बताएगा, बजाहर वो लोग जो के बड़े पतले दूबले से होते हैं, हम इनको देखी यही लग रहा होता है, कि यह तो बिल्कुल ठीक है, लेकिन ऐसे ही लोगों को हम देखते हैं, कि बहुत अच्छे, smart ल लेकिन जिम के दुरान कार्डिय करेसे उसकी रहत हो. यह और भी रीजन्स है, हम तो सिफ कॉर्णरी आठी डीजीज की बात करें. क्या मैं तो यह लग रहा है, अगलम अदा फेट है, उसको तो कुछ वह नहीं संसा. अच्छा, यह तेस्ट होना रहा है, चीक है. जीक है. इसमें लो-impetence current जो आपकी बाड़ी यह से पास होता है, तो पूरी बाड़ी की जो है, इसमें पूरी बाड़ी की जो है, बाइच चला है. बाइच चला है. मैं पीछा के बाड़ी हो, दोक्तर से वह तो पकी होगी बाड़ी के लिए, अच्छी. तो अब यह कितनी देर मिन का टेस्क आजाता है कि जिनको? हो गया, चले. गुर जनाब. बाड़ी नहीं का 52. वेरी गड़ी परफेक्ट, बाड़ी पतारा है. बाड़ी जनल पैट अग नहींगी अगर यह ष्भ企वेशन एंगा, और फारे कि तो प्रसंटेजाराना जायकी पतला है है. कि ऐनको बाड़ाने की वह भाड़ाने की जिरोदे, इसखे समृइब हो लक्र बेकिन यहाँ कॉर्म जैका इनका लिच्टिंग मत न्यद्स स्ट्रॉग जैए मॉसल बढ़ अच्छाइ विज्ब बूत एच्छाइब और नॉममल नाइन तीक है आज एक और पी तैस्टे चले जी अब वह अपना प्र हुआ एप ने रिख दुने शूगर और को लिस्टरॉल क। इस चेक कर वा लेटिक हो आई जलीज तुमारे तो वैसे हर टेस्स में को नेगिटिव ठाटानी है तुर्थ ने मिं इस ग Dareत हो और स्यंकसे प्रथा रे is तेय। हमारे भूट कुलाः हैं कहा यह कि आए पर में टेहिकसे शोकी लेकिन देखे। मैं चाहूंगी जब तक इनका टेस्ट हो रहा है और जो बात यह कर रहे थे कि जो फिट लोग एक बंदा जिम कर रहा है वो पतला स्मार्ट अच्छे मुसल्स बने में लेकिन उसी बंदे को वो अगर जूरिंग एक्सराइज और वो काडिकरे से उसकी डेट हो जाए तो पहर हम कौन से इसे फाक्टर्स वहीं मैं कहा रहा हूं कि एक तो कौनरी आर्टी डिजीज एक अपनी जगह है यंग एज में भी आने लगी लेकिन यंग ए जाली आप अपर उती है जो ब्लड शप्लाई के लिए बिल के अंदर वैल होते हैं जैसे कोई भी सिस्टम होता है जिसमें फ्लो होता है वाटर में वैल होते है घर में आपके उनका परपस नहां अगर उनके अंदर प्राबलम हो पढ़ाईशी तोर पे और वो नेरो हो तो लोग यह है वह सद्टम काडिक डेथ हो सकती है फिर एक चीज होती है कि दिल के जो मसल्स है वो थिक होते है नॉमल से ज्यादा थिक होते है और यह भी एक पैदाईशी जैनिटिक प्राबलम है बट एक्सप्रेस लेटर आउन होता है अगर यह हो और यह लोग अन्यूज उ अगर आपको नहीं पता और आप अन्यूज वाल एक्सप्रेस कर रहे हैं तो देके इनको सब्सक्राइब करना चाहूंगा आम पब्लिक के लिए कि यह आपने कई दफार सुना होगा ख़बरों में कि कोई मशूर एथरीट जो है वो एक्सप्रेस के दौरान या स्पोर्स के दौरान जो है वो सड़न डेथ हो जाती है जी जी तो इसमें इंपॉर्टेंट चीज़ यह है कि यह इस तरह की जो बिमारियां अभी कल पर सो किसी रेसलर की भी थी कि वो रिंग में उतरे वे थे और वो दिम दिल की बाजिखार के पाकिस्तान के एक मशूर स्कॉश के खिल वो प्रॉपर कार्डियॉलोजिस के पास जा के अपना चेक अप कर आएं उसमें अब ऐसी चीज़े हैं कि हम उस रिस्क को आइडेंटिफाई भी कर सकते हैं और उसको प्रिवेंट करने के लिए कुछ मेजर्स भी ले सकते हैं पहले सही काम प्रिवेंशन जो है वो जादा अगर यह चीज़ हो जाए तो होने के बाद तो यूजूली इतना सडन होता है कि कुछ करना पॉसिबल जो कि अगर जितनी कम उमर होगी इसमें अगर हार अटैक होंगे तो उसमें फिर बचने के चांसे बचाने के चांसे वो हार टैक नहीं होते हैं तो दिल की धड़कन की होती हैं जिसमें दिल बहुत तेज रड़कता है और पर सम्टाइम रुक जाता है जी वो दूसरा है उसमें भी यह कि जो बाहर तो यह होता है कि जो लोग इस तरह की एक्टिविटीज में जा रहे होते हैं उनके पहले रूटीन सारे चेक अपस होते हैं उसके बाद उन्हे जाते हैं हमारे हां तो लोग वैसे तो यह वो उटके हिलते नहीं और एक दिया नेचानक सुचता है कि आराज यह ट्रेड्मिल पर जरा में एक्सराइज और वो जजबाती हो जाते है कि दो घंडे ट्रेड्मिल पर डॉलना शुरू होगा जब तक पांच बंदे पर तो पहले एक स्क्रीनिंग चेक होना चाहिए कोई ऐसे मसाहिल तो नहीं है जो समय का डिक्टर एक प्रॉपर जब जब एक प्रॉपर जब पर साथ है काफी देर से अलेकम अलेकम जी वालेकम असलाम आप तब को मेरा सलाम मैं अपनी डाउस्ताफ ताप तब को आजकोस्ताफ को दुख्शा ग्रेम करा का रजारा हूट away अजग तरुसरे दुसरे माबाब भी को बच्चों को असतरी से प्रीगन कररें तुर्भा सोபोले कि तरह जी तर्वी बैइन करते हैं तब्सक्ता से ओंष त्राटों करें हुआ कश्ण मैं करें इक्ट करें आइ विया यज़ जो कर सकते हैं, अपर भाग में जा जिए, अच्छा करें जो गुछ कर सकते हैं, अच्छा करें, बगुछ फिडीकल करें, तो जो बगार एंछा नही था. और दूरी चीज है कि एजी लाइफ जितनी हो रही वो इंसान को इस तरब और जाएदा रागप कर रही बीमारियों की तरब और लेजीनेस इंसान में आट करी बिवकुल सही जी अच्छा मुझे नाम तो बता दे इतनी अच्छी आपने हमार से बाते शेयर की उन्हें का नाम फैक्टर है कि स्ट्रेस अगर प्रोलॉंग स्ट्रेस है और एनी रीजन तो उसकी वज़ा से यह दिल की बीमारिया और जहनी बीमारिया यह सब बढ़ जाओं अब मैं सिर्फ यहां पर एक चीज़ कहना जाओंगा हम सब यह प्रॉब्लम्स देखते हैं अपने घर में बैट करिंट करते हैं अपने ओफिस में बैट कर करते हैं मीडिया पर करते हैं आइठेंग यह अच्छा फोरम है क्या कर सकता हूँ I should contribute that thing तो अगर as a nation हम सिरफ ये कर लें किर्साइस तो करें लेकिन अपना अपना हिस्सा उसमें डालें उस प्राब्लम को सॉल्फ करने में तो प्राबबली चीजे बेहतर हो से और अभी जिस हिस्से की भी डॉक्टर चांदा ने बात कि वो हिस्सा ये भी कि जब जो भी हम एक तरह से आपको करके भी दिखाएंगे डिमिंस्ट्रेट भी करके दिखाएंगे कि जब आपको पता चलता है देखी डॉक्टर तो हम नहीं हैं लेकिन कुछ चीज़ ऐसे कि इस चोटी सी ब्रेक के बात कहीं मचाएएगा वेल्कम बैक आफिर दिख और आज दिल का दिन मनाया जा रहा है और दिल के दिन में बातें भी सब दिल की हैं दिल से बातें हैं कि दिल को ठीक करने के लिए दिल को बेमारियों से पाक रखने के लिए क्या कुछ किया जा सकता है अच्छा बहुत सारी चीज़ें जिसमें हार्ड डिसिजिस की वज़े से होती है उसमें ये कि ब्रेट प्रिशर शुगर की वज़े से भी मैं चाहूंगी ज़र मैं अपने से शुगर टेस्स करा लो कि वो मुझे पता चले और बहुत सारी तो डॉक्टर फरजाना लोगों को पता भी नहीं होता कि आपको शुगर है या नहीं है काब में अगर किसी की चेक करवानी है यह निकरवानी अच्छा पहले बता दे खुण जारा तो नहीं निकलेगा ना? अच्छा बस फे टीक है पता तो नहीं चलेगा सुआ में नाशते में कबाब का क्या ही हूँ मैं अठा अब पूच लूँ हाँ!" पता चलिका तुम कितनी मीठी औहुट बहुत मीठा गाती हुए। छलेका है, जाओगा है में पहले हरे बिसे हैं, पर मैं यह टीस्क रखना है को जाना भी हुख़घा है! या दिल के मैस के विसे शुगर भी हो जाती है शुगर की वज़ा से दिल के अमरास का रिस्क बढ़ जाता है इसलिए प्लीज अपनी शुगर का ख्याल जरूर रखें सिंपल से इक डिवाइस एक गोपिटे एंगा आपकर सुगर लेवल टेस्ट करेंगा अचा पोट जा पेन हो यह प्रेको कोगा पेन नहीं होगा दर रहाऊ नहीं हो गया है हो गया है थैंड यू जैंड यू जैंड इतने सी बात थी और आभी लोग डर जाते हैं कि पता नी किया होगा लेकर तो कितना नमल होती है 70-110, ठीक है, बिलकुल नॉर्मल है, इसका मतलब है, मैं और कुछी में नॉर्मल हो, अच्छा ये, क्योंकि अभी हम लोग पहले बात भी कर रहे थे, आप में बोला थे कि आप उनिवर्सिटीज में बिजा के, क्योंकि बजारी ये लगता है कि वो लोग जिनके आई से उम्त लग जाती है, उन ही में जो फैट की वज़ए से प्रॉब्लम होगी, तो आपने स्टूदेंस में भी हमने स्टूदेंस में बहुत सारे सर्वे किया है, डिफरेंट कम्यूनिटी में जाकर इसे पहले पहले पता नहीं होता कि उनको ब्लड परशर हाई रहता है, या उनको श जरूरी नहीं है इन चीज़ों की अलामते होगी हम हमेशा है कि आपको स्क्रीन आउट कराना चाहिएok. बिल्कुल है. जरूरी नहीं है कि हम किसी event का परशेस का इन्तजार करें, किसी बरे बात का इन्तजार करें कुछ होने का इन्तजार करें, बहुत साइगी देफा आपक स्टूरेंट्स में जो दुबले पतली भी है इस्पेशली लड़कियां आजकल फिगर कॉंशियस हैं वेट कॉंशियस हैं वो वेट तो मेंटेन रखती हैं लेकिन क्या करती हैं सिफ डाइट अपनी रेगिलेट करके कहाना कम कर देंगी ब्लाइक कॉफी ज्यादा कर देंगी बहुत सारे लोग ख़िया करते हैं 80 जो स्टूरंस हैं उनका जो सेंटरल फैट ना एक तो percentage अटा आता है उपर सेंटरल फैट जाथ आता है अब स्कूल में जाके देखे पहले कभी बच्चों की पेट निकले वे होते करें पहले पूरा ट्रैक क्रॉस नहीं कर पाते हैं इसलिए कि फिजिकल एक्टिविटी नहीं होती है इनका स्टैमिना ही नहीं है अच्छा कि देखें बच्छे मुझे याद है मैंने खेलना भी था पता होता है कि हफ्ते में एक दिन को ऐसी ऐयाश्री होगी जिसमें बर्गर कि अपने दिल की हेल्थ के बारे में ख्याल रखें अपने आपको प्रॉब्लम होने से पहले अपने आपको बचाएं क्योंकि देखें मिजॉरिटी हमारी जो पॉपलेशन है यंग पॉपलेशन का परसेंटेज एस कंपेर तो मिडल एज और ओल डिज ज्यादा है तो आपक काम करने की जरूरत है ताकि आप एक बड़ी पॉपलेशन को जो है वो सेव कर सके और वो सिर्फ हमारी अवेरनेस से हो सकती है कि हमें जाने कि कौन सी चीजे हैं जिसकी वज़ए से हमें दिल की प्रॉब्लम हो सकती है इन चाप चीज़ों बात करेंगे प्रिवेंशन की आया यगा दिल की धड़कन इनसान के जिन्दा होने का सबूत है ये रुख जाए तो हमारी सारी सरगर्मियां हमेशा के लिए खतम हो जाती है खुद को तंद्रुस्तो तवाना रखने के लिए दिल को तंद्रुस्त रखना भी इंतिहाई जरूरी होता है दुनिया में सबसे जादा अमवाद हार्ट अटेक के बाइस होती है अमराज कल्ब का हमला अक्सर उस वक्त होता है जब इनसान हर लिहाज से अपने अरूच के दौर से गुजर रहा होता है यानी 40 से 50 साल की उमर के दौरान किसी हिस्से में इस दौरान सौ में से 50 फीसद अफराद हस्पतार लिये जाने से कबल ही खाली के हकीकी सिजा मिलते हैं दिल जिसम का सबसे नाजुक हिस्सा है और इस पर ही जिन्दगी का पूरा निजा मुनस्सर है दिल के दौरे से बचाओ के लिए दिल की सिहत का ख्याल रखना इंतहाई जरूरी है ब्रेक की बाद एक बार फिर से खुशामदीत और अब यहां पर जो टबा हार्ट इंस्चूट है वहां से इनकी जो वालिंटियर से वो आपको बताएंगी इस की लिए खुशा ना खासा खुशा खुशा अगर आपके घर में या आपके आसपास आपके दफ्सर में आप किसी भी mountains परता है वहां किसी llenका जारा परता है किसी शॉपंग सेंटर में आप गए हों आप साड़ए में पर खड़े हों किसी को पहले बात यह है कि अगर आप खड़े तो उनको इठा दें जो एक्टिविटी कर रहे हैं को आपने रिलेक्स करना है जितना काडिक आपका कम काम करेगा अपना उसके बेन फीट होगा ज्यादा बेसिकली हमारा भी जो सेशन है वो इस लहांसे है गर को पेशन चेस पें हुआ जो सेने में दर्द हुआ और वो भी जो जाता है तो देन हम उसके बाद क्या करते हैं तो बज़ी बड़को स्टार्ट के जाए जाए जाता है अगर रहा जासिर खान और हमारा बेसिकली सेशन हम सब के लिए बहुत इक लिए अच्छा है अगर हम किसी ऐसी रिमोट एरिया म करते हैं तो आपके एसा परसन देखते हैं इसको सीने में दर्द हुआ दिल का अटेक हुआ और गिर कर ब्यूश हो गया तो आप उस तरह पर क्या करेंगे आपके लेज़ नहीं कुई डॉक्टर नहीं को इनर्स भी नहीं है तो हमने सबसे पहले क्या गटा है अपने सबसे वो पिशेंट तो आपका जो विक्टेम है वो बिहोश है आपने सबसे पहले सका रिस्पॉंस एक करेंगे तो उसके बाद हम क्या करेंगे कम किसी को मदद के लिए पका रहेंगे आपने जो आपके पास अमजेसी नंबर्स भी हैं दस पीस दस नबवे आप इनको को करें लेकिन जब तक आपके बास मेडिकल एड जियां को एंबलेस आती है तब तक हमने सीप्यर बेसिकली आम इसको करेंगे ताकर कर अगर काडियक एक्टिवीड जो रुप चुकी है हम उस आपका दाया हाथ उसकी हील रखेंगे पहले देन दूसरे हाथ से हम इसको इंटरलॉग करेंगे और हमने यह 30 तफार गरना है वन ट्रू थी फोर फ़ाइव सिक्स सेवन एट नाइन तैन ट्वर्व थर्टीन फॉर्टीन फिफ्टीन सिक्स्टीन सेवन एटीन नाइटीन न तो इसको हमने अपनी मस्नुई सांस भी देनी है उसके लिए सबसे पहले हम यह करेंगे कि इसके सर को थोड़ा से पीछे सरकाएंगे और थोड़ी को उपर इस तरह से और किसी भी बैरियर डिवाइस से आपके पास रुमाल हो सकता है दो बटा हो सकता है आपकी शर्ट हो सक करनी है यह वो दो चीजें हैं जो के हम फौरी तोर पर कर सकते हैं हमने हार्ट को पंप करना है 30 30 ताइम और अगर दर्मयान मीन वाइल वो रिस्पॉंड कर दे तो डाट मिस ओविसली वो जो लेकिन अगर खुदा नखासा खुदा नखासा वो तीस टाम पर रिस्पॉंड करें और उनको सांस देने में भी ना हो तो यहीं साइकल रिपीट होता रहेगा जब तक कि वह बहुता नहीं होती है सांस दिल की दड़कन एक आदमी के लिए करना ज्यादा देर मुश्किल होता है तो इसलिए हेल्प को बुलाना जरूरी है जो इन्होंने कहा है कि हेल्प क कि यह चीज बहाल ना हो जाए जब तक कि हल्प ना जाए तो अगर यह उसकी सर्कुलेशन बहाल हो जाती है लाइक पल्स आ गई ब्रीधिंग अगई वह बोश्क में शुरू हो गया तो फिर आप यह उसको शिफ्ट करते हैं मेडिकल फसलिटी में लेकर जाना है जैसे आद खवातीन में जो आम तौपे घर में काम करी होती है आप जी बिशादे अच्छा यह जितनी देर ब्लट पेशर चेक कर रहे हैं एक दो चीजें ब्लट पेशर हमारा वैरी करता है रात में कुछ और होता है दिन में कुछ और होता है जब हम एकसराइस कर रहे हैं उस रेस्पॉंस होता है किसी को हम ब्लट पेशर की बीमारी का लेबिल जब लगाते हैं जब उसका ब्लट पेशर मुस्तकिल तौर पे कई दफ़ा हम चेक करें कॉंस्टेंट रहे कई दफ़ा हम चेक करें और वो 140 और 90 से ज्यादा हो और यह चेक उस वक्ष़ करते हैं जब चेक्स अराम से बैठे वे हों ऐसा नहीं कि जुकाम था सरदर्द हुआ शदीद सर में दर्द हो रहा है उस वक्त हम ब्लट पेशर चेक करें तो किसी भी स्ट्रेस की सूरत में बॉडी का नॉर्मल रेस्पॉंस होगा कि ब्लट पेशर बढ़ जाएगा तो इस ट्रेस की हाल ब्लट पेशर चेक करेंगे और शाहिए अगर बुखार भी चेक करवाने के लिए जाए तो अक्सर रसा होता कि वह आपका ब्लट पेशर ब्लट पेशर चेक कर लेंगे लेकिन अगर उस स्ट्रेस की हालत में बढ़ावा आ रहा है तो इसका ये मतलब नहीं कि आप ब्लट प भी आपका 140 night से ज्यादा आ रे तो इसका मतलब क्या ब्लट पेशर के मरीजें अगर आपकी तक्लीफ ठीक हुई पेट का दाफी Part Odenyka तो इसका मतलब आप बղड पिषयर के मरीज नहीं नहीं, अच्छा इनका बेड पिशर काभी, क्या जी इनका क्या है इनका 184 पिश चैसल अभ जब अपने घर में हो रिलाकस नों को नहीं तो अपने करीबी दॉक्तर से इसको जुरू चेक करवाईएगा और अगर यह मुस्त प्रेकल बढ़ा है तो फिर उसको ठीक है यह भी बाद लोगों के साथ होता है कि जब वो किसी इस तरह की सुरतिहार में होते हैं कि हास्पिटल आते हैं यह जैसे यह शो में आई हुए तो स्ट्रेस की वज़ा से उनका ब्लड पेशर बढ़ जाता है इसको हम वाइट कोड ब् ब्लड पेशर मॉनिटर करके 24 घंटे के बाद हम उसको एनलाइज कर लेते हैं कि इनका एवरिज ब्लड पेशर कितना था यह दूसा तरीका कि आप किसी ऐसी जगह पे हैं जहां पर यह सहूलत नहीं है तो घर पे अपनी घर की इन्वार्मेंट में रिलेक्स और फिजिशन के लेवल चांदना फिर एक सवाल ब्लड पेशर की वजह से दिल की बिमारी की वजह से दिल की बिमारी का रिखा शूगर को और ना ख्याल रखें अभी और आराम से बैठी वी थी यहां पर उनका ब्लड पेशर कितना बढ़ा हुआ तो यह बिल्कुल ठीक न बेटें काल भी रहता हुआ अलाइकूम जी अला उल्यकूम अल्यकूम ओलालेकूम कौन साब बात कर रहे हैं? हमज़ा बात कर रहा हुँ एंग जानाओ के साथ उनकी एज 75 अल्ड है और वो शुगर के मरीद भी हैं और उनके गाना खाते तो खाना काते तो उनके भी के इस खानहे के गाना इन पेस्व पाई लाहता हं यह खाल को आफ जोना जियाएअ मिद्रैस इस गानाओ कर जानास नहीं कर दोता इस हिड्यश्व है नियुकर कि मुझारि मंख़ ऑपर सहीं जी जी ग्रान्ट फादर अपके। जी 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 जी। दोक्र साथ कहा देखें, काफी चीजे तो नहोंने बहुत प्लेड बता देगें एज उनकी हैं उनका बाइपास हुआ वा है उसके साथ उने जी अजैने में डर्द होगा हैं जाएना हो रहा हो रहा हुआ हो थे इंजा अगर उससे नहीं बेतर होगा तो आगे फिर प्रोसीजर एंग्रेफिय और सही नेक्स्कॉलर असलाम लेकूम हलो पीजी असलाम लेकूम वालेकुम असलाम कौन साब बात करें हैं जी बैना मैंने तो बतेक सिंग से बात कर रहा हूं शेहजाद जी जी शेहजाद भी क्या पुछना चाहेंगे? मुझे ने शेम चाहँ सवाल से शुगर हैं मैंने दाषराव से मशुटा चेमना थाजिए हैं मुझे अभी ओढ़ा थार मशुटा थोड़ा थोड़ा था आप रहा है तो आपको चलने में कोई सीने पर दर्ड बोज दबाओ या सांस पूली की शिकायत होती है जी जी दर्ड जैसे हल्की हल्की सी ठोस में लगती दर्ड की एंसे मसूस होता है और अभी-कभी गुर्ड आपके ख्याल में इस दर्ड का चलने से कोई तालुक है सीड़ियां चड़ें या तेज चलें समान उठाके चलें तो यह तकलीफ होती हो सांस पूलता है सांस पूल है इनको किसी काडियोलोजिस को दिखाने की जरूरत है क्योंकि जो शुगर के मरीज है उनमें यकीन दिल की बिमारी का खत्रा बढ़ जाता है तो इन बताया जा सकता है क्योंकि यह तो वो तो अलामात है जो कि वो फुद फील करें लेकिंगे दूसरी मशीन पर आलामात वो देखने की जरूरत है नग्स कॉल साथ, एसलाम लेकुम जी वालीकम ऐसलाम इसलाम जी कौन सहरिब बहत करी हैं मर स्बैक्ट्री मुस까지 से। मिससे फफुचना चाहेंगी? मुजब भुचना था कि घस रहें से हाट ठैक में पषीना गुड़न होती है एसलांस तंग we Episina भी ठंडय होता है अच्छा ठंडा पसीना होता है, Dr. Farzana, मैं आपनी पास हूँगी, जी, तुम जी कोई ऐसी हो, प्लीज कोई क्सी रेमेडिय बता दें, जो कोई कोई हो, और हो मेड हो, जो बता दें, अच्छा ठीक है, पर आप शो देखते रहें, आप शो देखते रहें, शो में आपको जब शो अच्छा तर मेरे जोब देखते हैं, जी कोई की रेसे का रोह यहां लिकिन मुझे जलने में कोई सांस ठाले पूल ठीय जिले कोई कि अब बिल्कुल नहीं पूल दी आप शुकि मैं च्कनारी भी कम कर दी हुए है, जी, लेकिन मेरा बेट पुड़ा सब बढ़ा हुआ ह तो बीपी की मेडिसम कहा कर दोक्तर कहते हैं कि आपके केल्षियम खतम होगे गुठनो में तो मेरी एज फिफ्टी है अच्छा पचास साल की डॉक्टर फजाना अब क्या सब्सक्राइब देखें यह एक कॉमन प्रॉब्लम है कि जो लोग थोड़े से वजन जिनका ज्यादा ह बुठनों की तकलीफ की वज़ए से वो एक्सराइज नहीं कर सकते और पिर क्या होता है वो वो और और ज्यादा कर देते हैं तो उनका वेट बढ़ना शुरी हो जाता गरिए बाकी चीज़ें इनको बहराल वेट करने के लिए अपनी फिजिकल अक्टिविटी तो करनी चाह प्रॉब्लम मैं उपनी नहीं कर सकता अपना वेट रीट रीट करें के लिए डिए नहीं कर सकता तो आपको प्रॉपर अपढ़ना थीज़ें नहीं होगा चाहिए जो ढूंश जो हमारी बहन ने एक बात की कि जिस तरह की अलामात के घर पे किसी को भी यह शुबह हो कि यह ह हार्ट अटेक हो सकता है यह हार्ट अटेक की अलामात तो चाहे वो अलामात थोड़ी देर में ठीक भी हो जाएं दस मिनट 15 मिनट आपने घर पे कोई टोटका कोई जबान के नीचे की टैबलेट ऐसा कुछ कर लिया अगर किसी को भी यह शुबा हो कि इस तरह की अलामात हैं त आज वकाद जो मेजर हार्ट अटेक होता है उससे चंद दिन पहले आपको इस तरह की वार्निंग सिम्टम्स आना शुरू हो जाती हैं कि पहले आप बिल्कुल ठीक थे अब आपको थोड़ा सा चलने पे तकलीफ होई जो 2-4-5 मिनट पे ठीक हो गई पसीना आया थोड़ा स तो एक तो ये बात और इसमें जो है ये लाइफ सेविंग जैसे शुरू में आपने जब एक वीडियो चलाई थी तो उसमें उन्होंने बताया था कि 50% पेशेंट जिनको मेजर हार्ट अटेक होता है वो हॉस्पिटल नहीं पहुंच पाते और हॉस्पिटल पहुंचने से पहले उनकी डेथ हो जाती है तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि जबी भी आपको किसी ऐसा ऐसा शुबह हो जाए कि आप किसी अजीज को ऐसी अलामात हो रही है जो हार्ट अटेक हो सकता है तो हॉस्पिटल जाना मेंडेटरी है चाहे आपकी वो सिम्टम्स ठीक ही क्यों हो जाए और हॉस्पिटल चाहे जितनी मर्जी दूर हॉस्पिटल लेके जरूर जाना है अच्छा उम्मे से तो आज हम यहां पे सेखेंगे कि दिल की बिमारियों को हमने वेलकमें नहीं करना और हमने फॉरण ही ऐसी तमाम तर बिमारियों के लिए दर्वाजे बंद कर देन वेलकम बाक आफर दे ब्रेक, ब्रेक के बाद एकबर फिर से खुशामदीद, उम्मे फाइनली हम क्या बनाने जा रहे हैं? अब बहुत सारी चीजे बना रहे हैं, जैसे भी डोक्टर सबने वी कहा है, सबसे इंपॉर्टन चीजे एक अपना चेक अप सरूर करें, बहुत सारी चीजे होती हैं, अगर फैमिली में तो पहले खाने का बता देती हूं जिजे यह आमले का मुरब्भा और यह सेफ का मुर रूटीन में इस्तमाल रखेंगे, तो यह दिल को ताकत देता है, वैसे भी खारें अपने घर में बच्चों को भी खिला रहें तो उसका कोई नुफसान नहीं है, अच्छी चीजे हो, तो यह समाम चीजे इस्तमाल कर सकते हैं, ठीक होता है, ठीक है, कॉनिस्ट्रॉल बहु बड़ा होता है, उसको घर में वैसे भी खुसा भाता रहा होता है, उसको पता ही नहीं के साथ क्या हो रहा है, लेकिन वही के चेक अप करना, चेक करवाना ज़रूर चाहिए, एक हम बड़ा अच्छा सा कहवा बनाएंगे, और इसको भी अगर आप रूटीन में पीते हैं, आपका बी-पी और कॉलिस्ट्रॉल हमेशे नॉमल रहेगा, रेज नहीं करेगा या बड़ाउन नहीं होगा, इसमें हमें दो कप पानी चाहिए, इसमें अद्रक लेंगे, अद्रक वैसे भी बहुत अच्छी है, अगर आप जिंजर टी पीते हैं या कहवा पीते हैं, प्रेश डाल दें या डाय डाल दें, और काला, जीरा, चौथाई चाय का चंपच, बस ये तीन चीज़े हमने इसमाल करनी है, दो कप को पका के एक कप रखना है, और ये कप आपने दिन में गफ़ा पीना है, ठीक है, इसमें चाहें तो आप शेहत मिला सकते हैं, लेमन जू प्रेस्टरॉल हो गया, आपका हाई भीपी हो गया, या थायरेट का इशू है, या आपके फैट बढ़ रहा है, तो अगर ये पीते हैं, तो डाइजिस्ट भी अच्छी तरह से होगा है, तो आइससा इससा हर फिर चीज़ को आपकी पकड़ लेता है, ये कहवत जैसे हमारा होती है, ये चांदी के वर्क डले होता है, तो पीना काफी मुश्किल लगता है, और फिर वहली बात है के वीट की वज़े से, ये डाबिटिक पेशन्स जो होता है, उनके लिए बड़ा डिफिकल्ट होता है, संदल का शरबत कौन प्री है, ठीक है, उसके लिए अपने ये स हाफ रह जाएगा, तो इसको फिर आपने च्छान लेना है, च्छानने के बाद ये आपका बड़ा अच्छा सा एक सिरफ तयार हो जाता है, सुबह, दुपए, शाम स्रिफ वन टेबल स्पून पीना है, तो ये भी जिनके दिल का मसला है, आर्टरी का मसला है, अपनी मेडिक के सासथ आप ये इस्तमाल करें, तो आप बहुत सारी आने वाली बड़ी बिमारियों से महफूज रहते हैं, उसको आप इस्तमाल करते हैं और पीते हैं, ये तो दो चीज़ें इप्रॉटन जो कहवे की सूरत में और ये घर में मौझूद है, दिन में उसको एक दफा पीने सुबा दुपार शाम, सुबा दुपार, ठीक है, अगर दिन सीने में दर्द रहता है, या फैमली में हिस्टरी है, तो लाजमी पीना चाहिए, और किसी को अगर हार्ट का प्रॉबलम हो गया, उनको भी लाजमी पीना चाहिए, अपनी मेडिकेशन के साथ साथ, ठीक है, अच्छा, इसके डिफरिंट तरीके होते हैं पीने के, एक तो ये कि चाल है, इसको आपने डारेक्ट पानी में पकाया, इसका कहव़ा, सुबा शाम, अगर तो निए खानी ना, बस कहव़ा, ने खानी ने, कहव़ा पीना, अच्छा के तें तरीके होते हैं, बता देती हो, ये तक्रीबन 15 दिन पिया जाता है, 15 दिन अगर किसी को अटैक हो गया है या हार्ट का को इश्यू चल रहा है तो इसको आप साथ-सात ये पिलाना शुरू कर दें, तो बहुत जल्दी सुकून आ जाता है, डॉक्टर की दवाईयों के साथ-सात है, वो बहुत जरूरी है, चक कोई क्लियर करता है, जितनी भी ब्लॉक के जंदर हैं, बिल्कुल, जितनी भी है, इसके पॉर्डर को जो है, शेहत में मिला के रख लें, और सुबह और शाम जिसे जरा सा लेके शेहत चाट लें, तो तो भी आने वाली तमाम चीज़ों से महफूज रहता है, जो के वक्त के जो है, अरजुन की चाल का डाल के उसको पकाएंगे, तकरीबन चार से छे जोच देंगे, उसके बाद सुबह और शाम आधा आधा का पिलाना है, सिर्फ साथ दिन तक, ठीक है, साथ दिन के बाद आप इसको छोड़ दीजे, तो इन्शालला बहुत जल्दी जो भी आपका म अरजुन की चाल जो है, ये लाजमी होनी चाहिए कि जब तक आप डॉक्टर के पास जाएं, कोई मसला, और अगर सीने में बहुत दर्द हो रहे हैं, और फील हो रहे हैं, किसी भी वज़ए सीने का दर्द है, समझ भी नियारा क्या है, इसके लिए हम क्या करें, तो हमाए तो तांबाखों हो जो है सिर्फ सूंगने भे बहुत बड़ी पास ही, तो उससे जो इना है धर्द में घो से ata रिलीफ मिलते है, हम, जैसे कि सिर्ट पासफु technology तो बाद आपने वोक्टर के पास जाना है न किन अपना आमले का मुरबा सिपटी का मुरबा और यक बही का मुरबा ये त料 की ताकत के लिए बहुत important है अगर family में history है तो समझे directable भी तीन चीज़ें होनी चाहिए ज़रूर होनी चाहिए तीनों चीज़ें चले हमाई चीज़ें complete होगे हमें अच्छा एक और चीज जो कि मुझे डॉक्टर साब से पूछनी है कि जब डॉक्टर साब के पास जाते हैं और क्योंकि जब especially हमें दिल का कोई भी मरस लाहक होता है मैं कल पढ़ भी रही थी कि अच्छा कि जब आज आलमी दिन मनाए जा रहा है तो उसके वाले से थीम क्या है तो थीम में थी जी चार चीज़ें आई थी उसमें था कि जी know your heart कि अपने दिल को जाने कि आपके दिल के साथ के मसला तो नह your heart यहनए के गाड़ी спасी चलेगी तो इस गाड़ी को चलाने के लिए दिल की गाड़ी को चलाने के लिए जो इंधन उसको अच्छा हमने देना है इसके एंधन में क्या आ जाता है डाक्र साAD का है नेकिन तो इस इनधन की जो सप्लाई है वो खून की नालियों के जरैए है त तो उसमें जो बहुत सारी चीज बेसिक जो हमने खाता है कोलेस्टरॉल डेपोजिशन, प्लाक रप्चर, ब्लाक प्लॉट यह तो सब होता है तो फ्यूल वहां जाने से रुखता है इसको मेंटेन करने के लिए आपका लाइफस्टाइल मोडिफिकेशन जिसे हम जैनल कहते है कि आपकी डाइट और आपका एकसिसाइज, तो बोलुट जीज नहीं हैं, जो आपकी जो चीज़ें हैं, एक फैट के हाफिधे वाले से हाती है, तो फैट पिछोड ऩो सारी फैट जीज़े हैं वहाइट फैट नहीं होती। बैट फैट में आपकी सेच्यॉरेट्ट तर फै पूछाइब की चीज़े इन में सब गी और यह चीज़े होती हैं आपके औरगन मीट दिल गुर्दे कलेजी मगज नलिया यह सारी जहें यह सारी बहुत बुरी आपके लिए तो यह चीज़ें तो आपके लिए लेकिन कुछ अची फैट से अच्छी फैट में जानेंगी लेक ऐसमें जारी हूँ मुझे ब्लाड प्रेशर भी है जी साथ साल मेरी उमर है आचा जी तो मुझे चाहले सत्रा साल पहले कैंसर भी वा था प्राइस कैंसर अच्छी तो उसके बाद अब मेरे हार्ड के डॉक्र के ने पठेग हम जोर हो गे तरी सांस चीज़ी आली भी तांग साथ साल की ओमर में अच्छा डॉक्सर से पूछ न्या हाट के पठे क्या थिए पहने पहनवान के पठे सुने थे। प्लबगा आपको बटाते हैं वैसे आपकी उमर कोई नियी महीं है साथ साल आपकी ओमरें आप नतनी चीज़ें लगानी हैं आप warrior हैं क्योंकि आप fight करती हैं आपने cancer से fight कर लिया तो यह क्या बात होगी अच्छा आप शो देखते रहें और caller साथ है असलाम अलेकूम अलेकूम वालेकूम असलाम टीवी की आवाज बंद कर दी जपनी जाहिए हाँ जी वो कैसी आप ठीक हैं बिल्कुल ठीक क्या पूछना चाहेंगी जी मैंने डाउट साथ से बात करनी हैं कि मुझे ना तकरीबबन ताट-ाथ साल से शूगर भी है जी ब्लेट पिशर भी है और मेरा क्लेस्टरॉल भी हाई रहता है आज कल मेरा 175 है और जब मैं खाना खाती हूँ तो ऐसे ना दिल की साइट पर जरा बोज सा हो जाता है पर उसके बाद 5-7 मिनट के बाद पर ठीक भी हो जाता है तो एक मेरी लेफ्ट बाजू और लेफ्ट टांग जो है न वो बहुस चुदीर दरद करती रहती है हर वक्त सुबा भी शाम भी तो गर्दन में भी दरद रहता है साथ तो क्या ये मेरे कोई हार्ट की तकलीफ है कोई तो या आपने भी तक चेक अप नहीं कर रहा है पहले मुझे ये बताएं जरह में लडाई तो इस बात पे होगी आपके मैं हार बक्त चेक अप करवाती हूँ मुझे पहले हैपटरडस ही हो गया था तो अब ये बाद आपने टोटल टेस्ट करवाती हूँ तो अभी डॉक्टर हार्ट टोग की बताया आपको कभी भी नहीं बताया मैंने काफी दफा काड़ा अलोजी गई हूँ इसी तकलीफ की वज़ा से लेकिन इसी जियर होती है कभी भी डॉक्ट साब ने मुझे कुछ दिल की तकलीफ नहीं ब्रेक के बाद एक बार फिर से खुशामदीद दिल इस कदर बड़ा टॉपिक है क्योंकि दिल के गिर्त ही हमारी पुरी जिंदेगी भी घुमती है जियर अगर ये रुक गया तो हमारी जिंदेगी भी भी रुख जाती है और नहीं सांसे रोख जाती हैं तो जो डॉक्टर्स है मैं चाहूंगे हमसे एक ही करके मेसेज लें क्योंकि टाइम बहुत मुक्तसर है इसके लिए पूरा दिन भी हम बैट के दिल पर अगर शो करें तो हम कम्प्लीटली इस पर बात नहीं कर सकें तो आप से शुरू करेंगे म हम इसको मुर्गों को मरीज बनने से रोकें अब लोग कहेंगे ерт आपना नुकसान करें अपने पर पिश कुझ अनियृ इसके इसको रोकना जरूरी है रोकना जहें से मरीज को भी कि इससे पहले कि उसे नुक्सान हो जाए रोक लें और दूसरे कि कॉस्ट ऐए एफेक्टि जो लोग मरीज बन गए उनके ट्रीट्मेंट शूरू करें और काम्टिकेशन को प्रिवेंट करें तो यह बहुत जरूरी है प्रिवेंचन और इसमें जब तक लोगो अवर्नेस हम लोग नहीं देंगे और लोग इंटरेस्ट नहीं लेंगे शीज को नहीं समझेंगे जब तक नहीं होगा तब तक कुछ नहीं हो सकते हैं डॉक्र शानना जो यह इसे बाद स्टार्ट करता हूँ जो डॉक्र शानने की कि परहे जिलाज से बेटर है तो पहला मश्वरा तो ये कि कोशिश करें वो तमाम चीजें जो आपके इल्म में हो कि जिन से आप बिमारी से बच सकने उनको प्रैक्टिस करें और ये चीज हमारे लिए भी है अच्छा दूसरी चीज ये कि इन चीजों की वज़ा से आप बच सकतें सिंपली क्या चीजे करनी चाहिए सादा घिजा, सिगरेट नोशी से परहेज और रोज आना 30 मिनिट्स या 45 मिनिट्स की तेस कदमों से वाक चलना या अगर आपको कोई वर्जिश आती है और आपके डॉक्टर ने आपको वर्जिश करने से मना नहीं किया हुआ तो आप बर्जिश करें ये तो सिंपल से चंद स्टेप्स हैं जिससे आप दिल की बिमारियों से और दूसरी बिमारियों से बचाओ कर सकते हैं इसके साथ एक चीज़ और शुरू में बात हुईती कि स्ट्रेस से भी दिल की बिमारियां बढ़ती है उसे दूर रहने के लिए एक बड़ा सिंपल तरीका है कि अपने पडोस का, अपने आसपास के महौल का, अपने वालदैन का, अपने रिस्तेदारों का ख्याल करना शुरू कर दें तो जब आप दूसरों का ख्याल करेंगे, तो यकीन आपका अपना स्ट्रेस रहा, वो कम होगा तो आइ तिंग कि अगर ये सिंपल तीन-चार चीज़ों को हम प्रैक्टिस करें, तो प्रॉबबली हम ना सिरफ दिल की बिमारियों से, बलके बहुत सारी दूसरी बिमारियों से दूर रह से, दूरे सिते, डॉक्टर परजाना डॉक्ट सुहिल और अविफान में बहुत अच्छी बात की जिए, अपना और अपने दिल का खयाल रखें अपनी फैमिली के लिए, अगर आप अपने घरवालों का बेता तरीके से खयाल करेंगे और अगर आप चाहते हैं कि आपकी जो बच्चे हैं या फैमिली है, वो हैल्दी रहे तो उसके लिए अपनी लाफस्टाइल में चेंजिस लाएंगे, अपने आप से शुरू करें, आप जब आप अपतदा करेंगे, घर का महौल वो बनाएंगे, तो बच्चे आटोमेटिक गुजारेगा, उसी को कहते हैं, दिल वाले, तो अगर आप चाहते हैं कि आप जिन्दा दिलाने लहुर की तरह, आप भी जिन्दा दिल हूँ, तो अपने दिल का ख्याल रखिए, अपने दिल को अच्छी खुराग दीजे, हसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, अपने श्रीम अलाकातु वियला हाफिज।